तो अभी इस टाइम में आप एक पीसी लेना चाहते हैं तो चुरा मोड़ा काम के लिए ज्यादा आप लोड नहीं देना चाहते हैं तो ऐसे एक पीसी आप त्यार करना चाहते हैं तो कॉम प्राइज में अच्छा कोईटी का जो हमने यहां पर चीज यूज किया है वह आप देख लीजिएगा और लास्ट में इसका जो बिल वगड़ा है कितना प्राइज मुझे लगा और कौन सा चीज में कितना प्राइज मे प्राइज में पता चल जाएगा तो चलिए शूर करते हैं तो फिर अमारा PC setup लेना के लिए यहां पर लुकाल मार्गेट में एक शॉप है तो यहां पर हमने आ गया है तो यहां पर सब कुछ मिल जाता है तो सबसे पहले यहां पर आप देख लीजिए यहां पर आपको मिल जाएगा M2 SSD आप लगा सकते हैं डीटेल सबसे की साइड में यहां पर लिखा हुआ है तो आप लोग देख सकते हैं अभी हम लोग जो रैम यूज करेंगे इस्टर लाइट का DDR4 का रैम यहां पर यूज करेंगे यहां पर 4GB का एक है तो 2 हम लोग यूज करेंग तो आप जितना GB आप लेना चाहते हैं उसी इसाफ से आप 2 RAM यूज कीजिए तो आच्छा जो रेजल्ट आपको मिलेगा और एक बात आपको धहन में रखना है दोनों ही एक ही company का आपको लेना है उसके बाद यहां बार हम लोग M2 SSD का यूज करेंगे तो यह 512 GB का है तो आ आप थोड़ा सा पैसा एड करके आप अच्छा कोईटी का आप SSD का अब ले सकते हैं तो नीचे description में कुछ किंगस्टोन का RAM और SSD का लिंक दिया हुआ है और आप जाकर पे आइस देख सकते हैं और यह रहा Intel का i3 processor जो 10th generation है तो 10105 LGA 1200 और यह जो processor है यह 3.70 GHz है तो यह आप आप लोग देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है और आपको एक keyboard और mouse लाएगा तो हम लोग यहां पर Logitech का keyboard और mouse जो combo है वह हमने यहां पर लिया है तो आप लोग देख सकते हैं MK120 अभी यहां पर जो जो चीज हमने देखा है तो इसका MRP कितना लिखा हुआ है वह आप यहां पर देख लिजिए तससे पहले यह जो combo logitech का है तो यहां पर जो MRP लिखा हुआ है 9295 रूपीज यहां पर लिखा हुआ है और Intel i3 10 generation का processor के जो price है यहां पर 18,000 यहां पर लिखा हुआ है तो इससे बहुत comparison में आपको मिल जाएगा बिल लास में हम लोग और यहां पर जो M2 SSD card है तो इसका जो price है 9,000 MRP यहां पर लिखा हुआ है तो फिर यह M2 SSD card और जो RAM हमने यूज किया है यह मुझे सही नहीं लेगा तो kingstone का लीजिए और kingstone का जो सही model है ओ भी निचे डिशन है दिया हुआ है तो देखिए यहां पर star light का जो RAM है तो यहां प S2 Ace तो इसका MRP यहां पर 11,960 रूपीज यहां पर लिखा हुआ है तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है तो फिर अभी कौन सा product कितना price मुझे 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 मिला है तो आप लोग आप जान लीजिए तो यहां पर दो rate यहां पर लिखनों और GST लेकर 6,372 रूपीज यहां पर जो दो RAM है तो दो RAM का price 1,888 रूपीज और M2 SSD card जो है उसका जो price है 2,374 रूपीज और यहां पर जेबरोनिस का motherboard हमने यूज किया है तो यहां पर price लिखा है 737 रूपीज 450 रूपीज का जेबरोनिस का SMPS का price 499 रूपीज डिबीडी राइटर भी हमने यहां पर लिया है 1,327 रूपीज Logitech का keyboard और mouse लेका इसका जो price है 870 रूपीज अंटिवाइडियास 349 रूपीज और छोटा वाला एक speaker भी हमने लिया है यहां पर 499 रूपीज लास में LG का 22 इंची का monitor हमने लिया है तो इसका price 8,330 रूपीज तो सब मिला के total 32,295 रूपीज में मुझे मिल गया है इसके अंदर से आप antivirus डिबीडाइटर मनेस कर सकते हैं यहां पर जो caminate हमने लिया है normal caminate लिया है तो आप ज्यादा बड़ा भी कमinate ले सकते हैं तो इसका price त्वासा ज्यादा हो जाएगा तो यहां पर 30,000 के अंदर आमने 10th generation का processor के साथ जो motherboard भी आमने लिया है यह भी बहुत अच्छा है AM2 SSD 500GB का भी आमने यहां पर यूस किया है तो आपको gaming बायरा करना है normal editing बायरा करना है तो सब जो processor और motherboard हमने लिया है तो इससे साथ आप कर सकते हैं कोई भी दिकत नहीं आएगा ज्यादा heavy game आप खेलना चाहते है तो थ्वासा दिकत हो सकता है तो आप एक gapis cut अब लगा दीजिए तो और कोई दिकत नहीं आएगा तो मेरे ही सबसे कौन सा चीज कौन सा company का आप लेना चाहिए तो आप लोग आप सुन लीजिए तो गिगाबाइट का नहीं तो आसूस का motherboard आप लीजिए तो कोई भी दिकत नहीं है इंटेल का 10th generation का processor आप लीजिए तो i5 आप लेना चाहते तो ले सकते हैं मागा 10th generation 9th generation ऐसे आप लीजिए तो i5 उसका प्राइज है तो i3 10th generation बहुत आच्छा प्राइज भी मिल रहा है तो इसलिए हमने लिया है और यहाँ पर जो RAM जो M2 SSD है यह Kingston का मॉडल है और नीचे रिशनाय दिया हुआ है और आप लीजिए और monitor 22-inch का आप LG का भी ले सकते हैं और Samsung का भी ले सकते हैं और एकदम Comprise में आप PC setup करना चाहते हैं तो 3rd generation के नीचे आप मत लीजिए और आप जो motherboard लेना चाहते हैं तो ओ फॉंटेक का A61 लीजिए तो उसमें M2 का slot भी आपको मिल जाएगा मागर जेब्रानिस के साथ आपको नहीं मिलेगा तो फिर जो motherboard का जो wire बगड़ा है एक ऐसे connection करना है और दूसा वीडियो में आम लोग डिजिल में बात करेंगे जाएगा तो फिर आपको इस computer से क्या कम करना आपको gaming करना है आपको कितना gaming करना है क्या कह नहीं आपको कितना editing करना है उससे आप PC setup ले सकते हैं मेरी जाएट से जो हमने यहापर यूज किया है जो motherboard जो processor हमने यहापर यूज किया है तो normal gaming, normal editing बगड़ा आप में यहां पर कर सकते हूं कोई भी दिकत नहीं आएगा ज्यादा हेबी करना है तो एक गैपिक्स कार्ण हमनों यहां पर लगा देंगे तो और कोई दिकत नहीं आएगा तो अपर ऐसे करके 30,000 के अंदर आप अच्छा कोईडी का एक PC आप ले सकते हैं तो एक चुना जानकाई देने के लिए विडियो में तैर क्या है तो थैंक्स एविडियो देखने के लिए और भी आच्छे दिल्यार लागश्चा कर देगा ऐसे और भी देखने कीजिए में च कर द棟स्दी झाम जाच्छी कर दिल्यार ले झुत में चांप ले चरियों से कल रहाश्चा कर दोश्टा देखने कीजियों का MPK कर देखनीक्ट भी जायव करते हैं